Welcome back, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल के AMU क्लास में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, AMU क्लास रोजाना शाम सात बजे आपको देता है बाल विकास मनोविज्ञान की मैराथन क्लास CTET के मद्देनजर रखते हुए, यानी जो CTET इकतीस जनवरी को होने वाला है उससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन CTET में बाल विकास मनोविज्ञान के आते हैं वो इस मैराथन क्लास में आपको मिल रहा है रोजाना शाम सात बजे आपके अपने चैनल AMU क्लास पे। तो आज हमारे बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास का तीसरा क्लास है। इसके पहले दो वीडियो ऑलरेडी आपको भेजा जा चुका है, तो वहां आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ Subscribe करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आगे का नोटिफिकेशन मिलता रहे। लाइक और शेयर करिए और दोस्तों में भी शेयर करना मत भूलिए। तो आइए मित्रों, शुरू करते हैं आज का मैराथन क्लास का तीसरा क्लास, और उसमें मैंने लिया है आज एक से एक बेहतरीन क्वेश्चन जो आपके CTET के एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो उसका पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है मित्रों, और क्वेश्चन कह रहा है हमारा, एकाधिक बुद्धि का सिद्धांत निम्नलिखित को छोड़कर। एकाधिक बुद्धि का जो सिद्धांत है इनमें से किसको छोड़कर जो है बाकी एकाधिक बुद्धि के सिद्धांत में आता है, उसका कहने का मतलब ये था। ठीक है, ए इंटेलिजेंस समस्याओं को हल करने के लिए किसी व्यक्ति द्वारा उपयोग किए जाने वाले प्रसंस्करण कार्यों का एक अलग सेट है। विषयों को कई तरीकों से प्रस्तुत किया जाना चाहिए, बी कह रहा है। सी कह रहा है विभिन्न माध्यमों से शिक्षण का मूल्यांकन किया जा सकता है। और डी का कहना है कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता आईक्यू से संबंधित नहीं है। एकाधिक बुद्धि का सिद्धांत निम्नलिखित को छोड़कर, यानी एकाधिक बुद्धि का सिद्धांत इन चारों में से किसको छोड़कर बाकी सब पे लागू होता है। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है। तो आइए क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में भी आप डालते रहिएगा, और क्लास कैसी लगी ये भी कमेंट्स बॉक्स में जरूर डालिएगा मित्रों। लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो आइए मिलते हैं क्वेश्चन नंबर वन के आंसर से, यानी देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा। तो हमारे क्वेश्चन वन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों D is the right answer. भावनात्मक बुद्धिमत्ता आईक्यू से संबंधित नहीं है, यानी भावनात्मक बुद्धिमत्ता जो है आईक्यू से संबंधित नहीं है, मतलब एकाधिक बुद्धि सिद्धांत। आईक्यू मतलब ये हुआ, आईक्यू जो हमारा नापा जाता है मानसिक आयु गुणे वास्तविक आयु गुणे सौ से, यानी मानसिक आयु बट्टे वास्तविक आयु गुणे सौ फार्मूले से जो हमारा आईक्यू नापा जाता है, तो आईक्यू बुद्धि में शामिल किया जाता है, लेकिन भावनात्मक बुद्धिमत्ता जो है आईक्यू से संबंधित नहीं है, यानी आईक्यू में जो है ये भावनात्मक बुद्धिमत्ता नहीं आती है, यानी इसको छोड़ के बाकी सब एकाधिक बुद्धि के सिद्धांत के अंदर आते हैं। ठीक है, तो समझ में आ गया। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो देखिएगा आपकी स्क्रीन पे है, और क्वेश्चन नंबर दो हमारा क्या पूछ रहा है मित्रों, क्वेश्चन नंबर दो हमारा पूछ रहा है किसी भाषा में अर्थ की सबसे छोटी इकाई है। कोई भी भाषा हुआ उसके अर्थ में सबसे छोटी इकाई इनमें से कौन सी है? किसी भाषा में अर्थ की सबसे छोटी इकाई है वाक्य विन्यास, मोफेर्म, व्यवहारिकता, फोनीमे। ठीक है, तो बताइएगा क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर क्या हो जाएगा इन चारों विकल्प में से। वाक्य विन्यास ए, मोफेर्म बी, व्यवहारिकता सी कह रहा है और डी कह रहा है फोनीमे। यानी किसी भाषा के अर्थ की सबसे छोटी इकाई इनमें से कौन सी होगी? क्वेश्चन नंबर दो का यही पूछना है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर होगा क्या। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर आपका हो जाएगा मित्रों B is the right answer. Morpheme जो होती है वो किसी भी भाषा के अर्थ की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? मोफेर्म होती है। ठीक है, बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन देखिएगा आपकी स्क्रीन पे है और क्वेश्चन नंबर तीन हमारा पूछ रहा है मित्रों कि एक बच्चा देखा और था, परमाणु और अस्पष्ट के बीच अंतर नहीं कर सकता, वह से पीड़ित है। यानी इनमें से किस चीज से वह पीड़ित है? एक बच्चा है जो देखा और था में परमाणु और अस्पष्ट के बीच जो है वो अंतर नहीं कर पा रहा है कि इन दोनों में क्या अंतर है, तो वह इनमें से चारों में से किस से पीड़ित है, किस रोग से, ये पूछना है क्वेश्चन का हमारे। डिसलेक्सिया, शब्द जंबलिंग डिसऑर्डर, डिसलेक्सिया देखिएगा दो बार हो गया है तो यहाँ इस डिसलेक्सिया को काट दीजिए, यहाँ आप कर लीजिए ऑप्शन में डिसकैलकुलिया, डिसकैलकुलिया, ठीक है, एक डिसकैलकुलिया आता है वो भी एक बीमारी है, तो इस ऑप्शन में ये कर लीजिए, टाइपिंग में गलती हो गई होगी। तो डिसलेक्सिया, शब्द जंबलिंग डिसऑर्डर, डिसकैलकुलिया या डिस्मोफेर्मिया, कौन है इनमें से चारों में से सही राइट आंसर आपका कि एक बच्चा देखा या था शब्द में परमाणु और अस्पष्ट शब्द के बीच में अंतर नहीं कर पाता कि परमाणु क्या है और अस्पष्ट क्या है, उन दोनों के बीच का अंतर उसको नहीं समझ में आ रहा है, तो किस रोग से इन चारों में से पीड़ित है। क्वेश्चन नंबर तीन का यही राइट हमारा आंसर पूछ रहा है, इन चारों में से कौन सा होगा। तो मित्रों CTET का एग्जाम इकतीस जनवरी को होने वाला है, जिसको देखते हुए मैराथन क्लास AMU CLASSES आपको दे रहा है। इस मैराथन क्लास को पूरे तीस जनवरी तक आपको चलाया जाएगा। इकतीस जनवरी का आपको पेपर है और मैं गारंटी देता हूं कि बीस प्लस आप करके आएंगे, ये मेरी गारंटी है। बस आपको रोजाना क्लास अटेंड करना पड़ेगा। तो आइए क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी is the right answer, शब्द जम्बलिंग डिसऑर्डर। यानी उस बच्चे के अंदर क्या है, शब्द जम्बलिंग डिसऑर्डर वाला जो है प्रॉब्लम है, यानी शब्द जम्बलिंग डिसऑर्डर से वो पीड़ित है, यानी उससे वो परेशान है, इसलिए वो देखा और था के बीच अंतर नहीं समझ पा रहा है, परमाणु और अस्पष्ट के बीच अंतर नहीं समझ पा रहा है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार देखिएगा। क्वेश्चन नंबर चार पूछ रहा है, आईक्यू टेस्ट में 16 साल के बच्चे का स्कोर 75 है, उनकी मानसिक आयु वर्ष में होगी। आईक्यू टेस्ट यानी आईक्यू आईक्यू टेस्ट में बच्चा जो है वो 16 वर्ष का है, ठीक है, और उसका स्कोर टोटल कितना है, जो उसका स्कोर है टोटल वो मित्रों है 75, ठीक है, तो 75 स्कोर है, वो 16 वर्ष का है और आईक्यू पूछ रहा है, आईक्यू टेस्ट में, ठीक है, मानसिक आयु पूछ रहा है, तो आईक्यू बराबर होता है मानसिक आयु बट्टे वास्तविक आयु गुणे सौ, मानसिक आयु को उधर रोक दीजिए, इधर ट्रांसफर करके मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो भी आता है आपका आंसर आ जाएगा मैथमेटिकली। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों, बारह इज द राइट आंसर. तो उस बच्चे की मानसिक आयु क्या होगी, बारह वर्ष होगी, यानी आईक्यू टेस्ट में सोलह वर्ष के बच्चे का जो स्कोर है पचहत्तर आया है, तो उसकी मानसिक आयु क्या हो जाएगी, बारह वर्ष हो जाएगी, यानी क्वेश्चन नंबर चार का A is the right answer, ठीक है। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आपका पांच कह रहा है किशोरों का अनुभव हो सकता है, जो किशोर हैं उनका अनुभव इनमें से क्या हो सकता है, आत्मबोध की भावना, बी कह रहा है जीवन के बारे में तृप्ति की भावना, सी कह रहा है अपने बारे में चिंता और चिंता, ठीक है, यानी अपने बारे में चिंता और चिंता, ध्यान दीजिएगा, यानी चिंता ही चिंता सिर्फ, ठीक है। डी कह रहा है बचपन में किए गए पापों के बारे में डर महसूस करना, यानी किशोरों का अनुभव हो सकता है, यानी किशोर जो हो जाते हैं, किशोरावस्था जो हो जाते हैं बच्चे, उनका अनुभव हो सकता है इनमें से कौन सा, यही क्वेश्चन नंबर पांच का हमारे पूछना है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच का राइट आंसर हमारा क्या है। तो क्वेश्चन नंबर पांच का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा मित्रों, A is the right answer, आत्मबोध की भावना। किशोरावस्था के बच्चे में आत्मबोध की भावना होती है, ठीक है, वो ना, ना तो बचपन के किए गए पापों को डरता है, ना अपने बारे में ज़्यादा चिंता करता है, चिंता करता है लेकिन उस तरह की चिंता नहीं करता है जो भविष्य में फ्यूचर के लिए काम करता हो, और जीवन के बारे में तृप्त की भावना उसके अंदर कभी नहीं होती है, तो इसलिए आत्मबोध का भावना उसके अंदर होता है, किशोर का अनुभव यही होता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर छह का क्या कहना है मित्रों, क्वेश्चन नंबर छह का कहना है देखिएगा कि वायोगास्की सिद्धांत का अर्थ क्या है, यानी वायोगास्की ने जो अपना सिद्धांत दिया उसका अर्थ क्या है, माने क्या है। ए, बच्चा अपने आप से कम बुद्धि वाले बच्चों की कंपनी में सर्वश्रेष्ठ सीखेगा। बी, सहयोगात्मक समस्या का हल करना। सी, प्रत्येक छात्र को व्यक्तिगत कार्य करना। डी, प्रारंभिक स्पष्टीकरण के बाद कठिन प्रश्नों को हल करने में बच्चों का समर्थन करें, ठीक है। यानी वायोगास्की का जो सिद्धांत था, वायोगास्की ने जो सिद्धांत दिया है नैतिक विकास का सिद्धांत, ठीक है, यह लेह वायोगास्की ने क्या दिया है, नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है, और नैतिक विकास के सिद्धांत में उन्हें चरण दिया है अलग अलग। तो उनका कहना यह है क्वेश्चन का कि वायोगास्की ने जो सिद्धांत दिया है उसका अर्थ क्या है, इन चारों में से क्या कहना चाहता है उसका अर्थ, यानी नैतिक विकास का सिद्धांत क्या कहना चाहता है।
ठीक है, तो आइए क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर देखिएगा। क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। तो क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों? B is the right answer. B सहयोगात्मक समस्या का हल, यानी वायगोत्स्की के सिद्धांत का अर्थ यह बताता है कि सहयोगात्मक समस्या का हल करना। ठीक है, सहयोगात्मक समस्या का हल करना। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात देखिएगा आपके स्क्रीन बोर्ड पे। क्वेश्चन नंबर सात पूछ रहा है कि प्रतिभाशाली छात्र हैं, इनमें से कौन जो है वो प्रतिभाशाली छात्र के कैटेगरी में आते हैं? उनकी जरूरतों के गैर मुखर, उनके निर्णयों में स्वतंत्रता, स्वतंत्रता कह लीजिए, यहाँ पे ता मात्रा हो जाएगा स्वतंत्रता। सी शिक्षकों में स्वतंत्र या प्रकृति में अंतर्मुखी। ठीक है, प्रतिभाशाली छात्र क्या है, यानी प्रतिभाशाली छात्र का मायने क्या है, क्या हो, कौन होता है प्रतिभाशाली, प्रतिभाशाली छात्र, यही हमारा क्वेश्चन नंबर सात का पूछना है। ठीक है, तो मित्रों अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली मर्तबा मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो ये चल रहा है CTET मैराथन क्लास जो होने वाला है इकतीस जनवरी को इस, इसी दो हज़ार इक्कीस में। ठीक है, तो इस मैराथन क्लास का पर्पज ये है कि CTET में जितने भी बाल विकास मनोविज्ञान के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस टाइप के क्वेश्चन उठाए गए हैं। तीस क्वेश्चन में गारंटी देता हूं मैं कि बीस प्लस करके आएंगे अगर आपने मेरा पूरा वीडियो तीस जनवरी तक देखा तो। ठीक है, तो अगर नए हैं तो फटाफट जुड़ जाइए ताकि आपको इसका लाभ मिल सके, खासकर वो बच्चे जो पहली बार CTET के एग्जाम में बैठ रहे हैं, यानी जिनको पता ही नहीं है, इसलिए वो विशेष कर ध्यान दें। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों B is the right answer, उनके निर्णयों में स्वतंत्रता। प्रतिभाशाली छात्र क्या होते हैं? वो छात्र जो निर्णय, उनके निर्णय लेने में उनकी स्वतंत्रता हो, यानी स्वतंत्र रहें वो अपने निर्णय लेने में, तभी जाके वो कुछ अच्छा करेंगे। वही प्रतिभाशाली छात्र की पहचान है कि वो निर्णयों में स्वतंत्र रहे, यानी कोई रुकावट ना हो, स्वतंत्र रहे अपने काम को करने में। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर आठ हमारा क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर आठ हमारा पूछ रहा है मित्रों, सीखने के लिए मूल्यांकन निम्नलिखित को ध्यान में रखता है। सीखने के लिए जो मूल्यांकन है निम्नलिखित को ध्यान में रखता है। क्या ध्यान में रखता है ये चारों में से कौन सा सीखने के लिए मूल्यांकन? छात्रों की गलती को ध्यान में रखता है, छात्रों को सीखने की शैली को ध्यान में रखता है, छात्रों की ताकत को ध्यान में रखता है, या छात्रों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखता है। सीखने के लिए जो मूल्यांकन होता है वो इन चारों में से किस पे ध्यान रखता है? क्वेश्चन नंबर आठ का यही पूछना है। तो मित्रों फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स डालिए कि क्लास कैसी लगी आपको। अगर अच्छी लगी तो अपने दोस्तों में लाइक करिए और शेयर करिए, यानी शेयर और लाइक करिए, ताकि आगे भी जो पहली बार CTET अटेम्प्ट करने वाले हैं, पहले साल अभी एंट्री कर रहे हैं, उनके लिए भी आसान हो जाए और आपके लिए भी आसान हो जाए। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर कि सीखने के लिए जो मूल्यांकन है उसमें से विशेषकर इन चारों में से किसका ध्यान रखना।
रखना है हमको। तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर आपका हो जाएगा मित्रों A is the right answer, छात्रों की गलती। यानी सीखने का जो मूल्यांकन होता है वो क्यों होता है कि देखा जाए कि छात्रों में क्या कमी है जिसको फिर बाद में जो है अपने विधियों से पूरा किया जा सके, उपचार किया जा सके। इसी में आता है निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण, यानी पहले गलतियों को देखेंगे फिर उसको सुधारने की कोशिश करेंगे। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्न में से कौन सा एक ठीक मोटर कौशल का उदाहरण है? निम्न में से कौन सा एक जो है मोटर कौशल का उदाहरण है? ठीक है, ठीक यानी निम्न में से कौन सा एक ठीक यानी अच्छा मोटर कौशल का उदाहरण है इनमें से? चढ़ाई, होपिंग, चल रहा है, लेखन, कौन? यानी इनमें से कौन जो है ठीक, एकदम ठीक यानी एकदम अच्छा मोटर कौशल का एक उदाहरण है? चढ़ाई, होपिंग, चल रहा है या लेखन। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में आप भी डालिएगा। ठीक है, इसी तरह के क्वेश्चन CTET पूछता है और इसीलिए अक्सर बच्चे मात खा जाते हैं, लेकिन आपको मात नहीं खाना है, इसलिए प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आप नए हैं तो चैनल पे जुड़ जाइए, जुड़ के चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटी के निशान जो आपको देखते हैं उस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर। ठीक मोटर कौशल का एक उदाहरण क्या है? तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर आपका हो जाएगा मित्रों डी, लेखन जो है वो मोटर कौशल का एक बेहतरीन उदाहरण है। यानी इनमें से कौन है मोटर कौशल का उदाहरण? तो लेखन जो है हमारा मोटर कौशल का उदाहरण है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस देखिएगा आपकी स्क्रीन पे, कह रहा है नर्सरी कक्षा में शुरू करने के लिए सबसे अच्छा विषय कौन सा होगा? यानी कहने का मतलब ये है कि आप एक टीचर हैं और आप नर्सरी कक्षा शुरू करने जाएं पढ़ाने के लिए, तो नर्सरी कक्षा जो होता है वो आपको पता ही होगा कि नर्सरी कक्षा क्या होता है। तो नर्सरी कक्षा में शुरू करने के लिए सबसे पहले जो है अच्छा विषय कौन सा होगा इनमें से जो आप नर्सरी कक्षा में शुरू करेंगे? मेरा सबसे अच्छा दोस्त, मेरा पड़ोस, मेरा स्कूल या मेरा परिवार। यानी नर्सरी कक्षा आपको समझ में आ रहा है कि नर्सरी कक्षा क्या होता है। नर्सरी कक्षा मीन्स यूं कह लीजिए कि एक जीरो एक दो इस तरह के जो बच्चे हैं, पाँच तक के नहीं, पाँच से नीचे थोड़े से, पाँच चार से नीचे हैं। ठीक है, एल के जी कह लीजिए, एल के जी, यू के जी, ठीक है, एक और दो, यहाँ तक के बच्चों को जो है हम नर्सरी बच्चे की कैटेगरी में रखेंगे। तो नर्सरी बच्चे का जो क्लास है अगर उसको आपको पढ़ाना है तो सबसे पहले कौन सा विषय आपका अच्छा होगा उसको शुरुआत करने के लिए, अच्छा विषय कौन सा आप मानेंगे एक शिक्षक के रूप में, ये पूछ रहा है क्वेश्चन। मेरा सबसे अच्छा दोस्त, मेरा पड़ोस, मेरा स्कूल या मेरा परिवार। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में जरूर डालिए। और आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों, डी, मेरा परिवार। नर्सरी कक्षा में बच्चों का सबसे अच्छा विषय जो क्या होगा वो मेरा परिवार, क्योंकि वो बच्चा नर्सरी में एंट्री किया तो सबसे पहले अपने परिवार से ही विद्यालय में आया, तो इसलिए अपने परिवार, परिवार के बारे में बहुत अच्छे से जानता है। तो जब आप जो है मेरा परिवार टॉपिक से शुरू करेंगे तो वो बच्चा धीरे धीरे सीखना शुरू कर देगा। इसलिए सबसे अच्छा विषय क्या माना जाएगा? मेरा परिवार। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिएगा हमारा क्या पूछ रहा है मित्रों। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हमारे कहना है कि प्राथमिक कक्षा में सकारात्मक वातावरण उत्पन्न करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए। ठीक है, प्राथमिक कक्षा है, सकारात्मक वातावरण आपको उत्पन्न करना है, एक शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे इन चारों में से। प्रत्येक बच्चे को सुबह में कामना करते हैं, यानी प्रत्येक बच्चे को सुबह में कामना करते हैं। बी, सकारात्मक अंत वाली कहानियां सुनाते हैं। सी, उन्हें समूह गतिविधियों के दौरान समाजमिति के आधार पर समूह बनाने की अनुमति दें। या डी कह रहा है भेदभाव ना करें और प्रत्येक बच्चे के लिए एक ही लक्ष्य निर्धारित करें। तो प्राथमिक कक्षा यानी एक से लेके पाँच तक का वो बच्चा है, प्राथमिक में है मतलब एक से पाँच के बीच में आता है वो, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। और करना क्या है? सकारात्मक, निगेटिव थिंकिंग नहीं, पॉजिटिव थिंकिंग कह रहा है, ठीक है। सकारात्मक मतलब पॉजिटिव थिंकिंग, यानी पॉजिटिव जो है इन्वायरमेंट उत्पन्न करने के लिए एक टीचर के रूप में इन चारों में से आप क्या करेंगे, ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों D is the right answer. क्या हो जाएगा? D is the right answer. भेदभाव ना करें, उसके अंदर प्रत्येक बच्चे के लिए एक ही लक्ष्य निर्धारित करें। प्राथमिक स्तर में सकारात्मक वातावरण उत्पन्न करने के लिए एक टीचर की यही भूमिका होनी चाहिए कि वो भेदभाव ना करे बच्चों में, प्रत्येक बच्चे के लिए एक ही लक्ष्य निर्धारित करे, अलग अलग नहीं, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आइए क्वेश्चन नंबर आपका बारह देखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह हमारा क्या पूछ रहा है मित्रों। क्वेश्चन नंबर बारह का हमारे पूछना है कि सफल समावेश को छोड़कर निम्नलिखित की आवश्यकता है। सफल समावेश को छोड़कर निम्नलिखित की आवश्यकता है किसकी? माता पिता की भागीदारी की आवश्यकता है, क्षमता निर्माण की, संवेदीकरण की या अलगाव की। क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। पहले तो आपको क्वेश्चन समझना पड़ेगा कि क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। सफल समावेश छोड़कर निम्नलिखित में आवश्यकता है किसकी? अगर सफल समावेश को छोड़कर अगर हम किसी चीज की हमको जरूरत है तो इन चारों में से किसकी जरूरत हो सकती है, ये क्वेश्चन का हमारे पूछना है। तो मित्रों आपसे फिर एक बार कह रहे हैं कि अगर पहली बार चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए, नोटिफिकेशन के लिए लाइक करिए और शेयर करिए। और CTET का एग्जाम इकतीस जनवरी को होने वाला है। रोजाना शाम सात बजे ये मैराथन क्लास आपकी चलती है, यानी शाम सात बजे आपको रोजाना वीडियो मिलेगा। CTET को देखते हुए आगामी जो दो हज़ार इक्कीस में होने वाला है इकतीस जनवरी को, तो फटाफट जुड़ जाइए। तीस जनवरी तक ये वीडियो आपको लगातार मिलेगा और एक जनवरी से यानी एक जनवरी से आपको ईवीएस के भी क्वेश्चन मिलेंगे इस चैनल के माध्यम से सुबह दस बजे। कितने बजे? सुबह दस बजे। तो देखना मत भूलिएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या हुआ। तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों D is the right answer, अलगाव। सफल समावेश को छोड़कर निम्नलिखित में से क्या हो सकता है? अलगाव आ सकता है, ठीक है।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह पूछ रहा है आईक्यू स्कोर आमतौर पर अकादमिक प्रदर्शन से संबंधित होते हैं। आईक्यू स्कोर मतलब आपका जो आईक्यू है, आपकी बुद्धि की जो आईक्यू मापी जाती है, उसका स्कोर जो है आमतौर पर डैश डैश किया है, अकादमिक प्रदर्शन से संबंधित होते हैं। कम से कम, पूरी तरह से, आध्याधिक, अत्यधिक या मध्य रूप से। यानी इस बीच में भरना है आपको, आमतौर पर कम से कम अकादमिक प्रदर्शित, आमतौर पर पूरी तरह से, आमतौर पर अत्यधिक या आमतौर पर मध्य रूप से। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में डालिए मित्रों, क्या होगा इसका राइट आंसर और कैसी लग रही है आपकी ये मैराथन क्लास, ये तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कमेंट्स बॉक्स में कि मैराथन क्लास आपकी कैसी लग रही है और इस मैराथन क्लास में जो वीडियो आपको जा रहा है उसके क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं, कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अच्छे लग रहे हैं, कैसे लग रहे हैं, क्या होना चाहिए और क्या आप चाहते हैं, मैं जरूर पूरा करूंगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, अत्यधिक। आईक्यू स्कोर आमतौर पर अत्यधिक अकादमिक प्रदर्शन से संबंधित होते हैं। ठीक है, यानी यहाँ भराएगा अत्यधिक। आईक्यू जो स्कोर होते हैं आमतौर पर अत्यधिक अकादमिक प्रदर्शन से जो है संबंधित होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा सी। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है हमारा, एक सशक्त विद्यालय अपने शिक्षकों में निम्नलिखित में से किस गुण को बढ़ावा देगा? एक सशक्त विद्यालय है जो अपने शिक्षक यानी उस विद्यालय में जो शिक्षक हैं, इन चारों में से किस गुण को सबसे ज्यादा बढ़ावा देगा? ठीक है, प्रयोग करने की प्रवृत्ति, मेमोरी, अनुशासित प्रकृति या प्रतिस्पर्धात्मक अभिरुचि। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह का यही पूछना है, प्रतिस्पर्धात्मक अभिरुचि यानी कह रहा है कि एक सशक्त जो विद्यालय है, डेवलप विद्यालय कानून व्यवस्था के हिसाब से हर मामले में, वह उसमें जो शिक्षक हैं तो कह रहा है उन शिक्षकों निम्न में से किस गुण को बढ़ावा देगा वो विद्यालय? प्रयोग करने की प्रवृत्ति को बढ़ावा देगा शिक्षकों में, मेमोरी की, अनुशासित प्रकृति की या प्रतिस्पर्धात्मक अभिरुचि की बढ़ावा देगा। यही क्वेश्चन नंबर चौदह का हमारे पूछना है। क्वेश्चन आप समझ गए होंगे, मुझे उम्मीद है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों D is the right answer, प्रतिस्पर्धात्मक अभिरुचि। यानी एक सशक्त विद्यालय अपने शिक्षक को जिस गुण के लिए बढ़ावा देगा वो गुण है प्रतिस्पर्धात्मक अभिरुचि। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर हो गया आपका डी। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन मित्रों, marathon class back to back पंद्रह क्वेश्चन आपको देता है। ये आप अच्छे से जानते हैं अगर जुड़े हैं, और जो नए हैं वो जान लें कि मैराथन क्लास रोजाना शाम सात बजे आपको बैक टू बैक बाल विकास मनोविज्ञान के क्वेश्चन देता है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह यानी इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे कि एक शिक्षक निम्नलिखित में को छोड़कर सभी छात्रों के लिए समस्या समाधान को मज़ेदार बना सकता है। कह रहा है कि जो एक शिक्षक है निम्नलिखित को छोड़कर, यानी इन चार विकल्पों में कोई ऐसा है जिसको छोड़कर बाकी सभी छात्रों के लिए समस्या के समाधान को मज़ेदार बना सकता है। मतलब इसमें एक ऐसा विकल्प है ए बी सी डी में, उसको छोड़ दिया जाए तो बाकी जितने विकल्प हैं वो सभी छात्रों के लिए समस्या समाधान को एक मज़ेदार बना सकता है, यानी समस्या समाधान को एक मज़ेदार तरीके से बना के हल कर सकता है एक शिक्षक, सिर्फ किसको छोड़कर, ये पूछ रहा है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आपका यही पूछ रहा है। तो ए कह रहा है खुली हुई सामग्री प्रदान कराना, बी कह रहा है मुफ्त खेलने के लिए समय देना, सी कह रहा है रचनात्मक सोच के लिए अंतहीन अवसर प्रदान करना, और डी का कहना है कि छात्रों को पूर्णता की उम्मीद करते हुए वे खुद से चीजों को करने की कोशिश कर रहे हैं ये करके। तो आप एक शिक्षक के रूप में इनमें से क्या छोड़ के बाकी सभी छात्रों की समस्या समाधान को मज़ेदार बना सकते हैं, यानी उसकी समस्या समाधान के चीज़ों को मज़ेदार के रूप में बना सकते हैं, इनमें से किस चीज़ को छोड़ के। यही क्वेश्चन नंबर पंद्रह का हमारे पूछना है। मित्रों, इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन, अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो मुझे उम्मीद है कि आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल का आइकन दबाइए ताकि आगे का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अपने मित्रों में शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक जरूर करिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो, कमेंट जरूर करिएगा कि कैसा लगा क्वेश्चन आपका, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों D is the right answer. छात्रों को पूर्णता की उम्मीद करते हुए वे खुद अपने चीज़ों को करने की कोशिश करें, ये ही छोड़ दिया जा सकता है, क्योंकि ये समस्या समाधान को मज़ेदार नहीं बना सकता कि छात्रों को पूर्णता की उम्मीद करते हुए, यानी आप ये उम्मीद पूर्णतः उम्मीद कर रहे हैं छात्रों से कि वे खुद से चीज़ों की कोशिश कर रहे हैं, ये उम्मीद खुद आप पूर्णतः तरीके से कर रहे हैं एक शिक्षक के रूप में, यही नहीं हो सकता। इसको छोड़कर बाकी सभी जो है समस्या समाधान को मज़ेदार बनाने के लिए शिक्षक जो है कर सकता है, ठीक है। तो मित्रों, कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो और कैसा लगा आज का हमारा बताया गया बाल विकास मनोविज्ञान के पंद्रह back to back question, comments box में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि आगे का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मित्रों, मिलते हैं फिर से कल शाम सात बजे एक और बेहतरीन बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास की क्वेश्चन को लेकर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तब तक के लिए नमस्कार।